नमस्कार दोस्तों, Real Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Barchat Proxy एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इसे अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले तो गाइस आपको प्ले स्टोर के अंदर जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद Barchat Proxy एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद इसके बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले सकते हैं। इसके अलावा इसके रिव्यूज़ रेटेड वगैरह आपको देखने हैं तो 3.5 इसको स्टार मिला हुआ है, 625 इसके रिव्यूज़ है, रेटेड देख सकते हो 3 plus rated and 1 million plus इसकी जो है डाउनलोडिंग है। अब कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और गाइज एप्लीकेशन ओपन करने के बाद इस तरह से एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो जाएगी। अब गाइज यहाँ पर सबसे पहले करना क्या होगा, सबसे पहले ये जो सर्वर लिस्ट है हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम अपने फ़ोन में जो है कोई भी एक सर्वर सेलेक्ट करेंगे। आपको जो भी करना आप कीजिए। फॉर एग्जांपल हम ये वाला सर्वर सेलेक्ट करते हैं, अलाउ पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम जो है कनेक्टिंग देख पाएंगे, कनेक्टिंग स्टार्ट हो चुकी है और एक दो क्लिक के अंदर ही ऑटोमेटिकली सेकंड के अंदर जो सर्वर सक्सेसफुली कनेक्ट हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर कनेक्टेड शो हो जाएगा। अब यहाँ पर इसकी सेटिंग्स पे जाएंगे और सेटिंग्स देखेंगे तो सेटिंग्स भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी और उसके बाद सक्सेसफुली आप अपने फ़ोन में कनेक्ट कर पाएंगे। कनेक्ट करने के बाद अगर आप फिर से इसे रिमूव करना चाहते हो, डिस्कनेक्ट करना चाहते हो तो सेम इस टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और उसके बाद, उसके बाद एक ही क्लिक के अंदर ये जो डिस्कनेक्टेड हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में Barchat Proxy एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।